दोस्तों नमस्कार, आज हम बताएंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी की एक्स ग्रुप की जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में। ये 10वीं, 12वीं और ग्रेजुएशन बेस पर वैकेंसी है। कैसे आप अप्लाई करेंगे सारी डिटेल आपको बताएंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं स्क्रीन पर और यहाँ पर देखिए बताते हैं SSC selection post जो कि 5369 पोस्ट के लिए निकली हुई है। 6 मार्च को रात शाम के टाइम 6 बजे के करीब ये वैकेंसी निकल चुकी थी। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और ये वैकेंसी चालू हो चुकी है। आपको फॉर्म भर के भी बताएंगे और पूरी डिटेल भी इस वीडियो में बताएंगे। देखिए स्टार्ट 6 तारीख को हुई है और 27 मार्च तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जो इसकी फ़ीस की डेट है वो 28 तारीख तक है। आप यानी कि एक्स्ट्रा एक दिन इसमें मिलता है क्योंकि इसका सर्वर वगैरह का इशू रहता है, इसकी वजह से एक दिन एक्स्ट्रा ही रखते हैं। ऑफलाइन में अगर इसको आप डालेंगे चालान के माध्यम से और 29 तारीख तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही साथ 3 से 5 तारीख का इसमें करेक्शन का डेट दिया गया है और इसकी जो एग्ज़ाम की डेट है वो जून जुलाई 2023, अभी डेट मेंशन नहीं है लेकिन डेट भी मेंशन हो जाएगी। बात कर लेते हैं सीबीटी एग्ज़ाम की, जो तो इसका जून जुलाई में इसका एग्ज़ाम यहाँ से अभी <clears throat> notify किया गया। साथ ही साथ इसकी जो फीस है वो जनरल और ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए 100 रुपये है और एससी एसटी और फिजिकली हैंडीकैप के लिए और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए जीरो फीस रखी गई है। ये जो फीस है आप किसी भी credit card, debit card, net banking से पे कर सकते हैं ऑनलाइन। इसके बाद आपको बता देता हूँ इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो मिनिमम 18 साल से 30 साल तक का रखा गया है और पोस्ट वाइज वैकेंसी है। तो ग्रेजुएशन बेस तक है तो किसी किसी में एज लिमिट ज़्यादा भी है, बाकी age relaxation as per the category quota जो रखा गवर्नमेंट का होता है उसके हिसाब से, यानी कि ओबीसी एससी कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन है इस एज के बाद। और जो ये पोस्ट निकली हुई है काफ़ी सारी पोस्ट हैं आपकी और नॉर्थन, ईस्टर्न, साउथ, वेस्टर्न सभी में निकली हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एसएससी सेंट्रल का UP, Bihar, Chandigarh regional, Kerala, KKR, NER, WR, आप जहाँ से भी बिलोंग करते हैं और या आप कहीं से भी इस फॉर्म को डाल सकते हैं। आप दिल्ली में रहते हो, चाहे आप चेन्नई में रहते हो, चाहे मद्रास में रहते हो, चाहे कलकत्ता में रहते हैं, भारत में कहीं पर भी रहते हो, आप कोई सी वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। फॉर्म को पूरा भर के दिखाएंगे और किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, किसी भी तरीके की गलती नहीं करनी। तो चलते हैं फॉर्म की तरफ। वेबसाइट की तरफ हम आ गए हैं और देखिए यहाँ पर हमने एक फॉर्म पहले से ही भरा हुआ है, तो हम यहाँ पर सीधा ही लॉगिन करके आपको फॉर्म एक एक स्टेप करके बताएंगे भरना। और आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, किसी भी तरीके की गलती मत करना क्योंकि इसमें कोई करेक्शन की गुंजाइश नहीं होती है। करेक्शन मतलब आप कैटेगरी वगैरह को चेंज नहीं कर सकते हैं, नाम वगैरह तो आप बाद में करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं फॉर्म। देखिए यहाँ पर अप्लाई का भी ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पर अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पर प्रिंट का भी ऑप्शन दे रखा है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर करेंगे अप्लाई इस फॉर्म को और देखेंगे क्या क्या डिटेल इसके अंदर मांगी गई है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हमने कर दिया है इस पर अप्लाई वाले लिंक पर क्लिक और आपकी जो पहले की डिटेल होगी वो सारी ही आपके सामने आ जाएगी। आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं, किसी भी तरीके की अपडेशन आपको करनी है तो इस फॉर्म में आप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर फॉर्म भर के आपको दिखाएंगे पूरा कि किस तरीके से आप फॉर्म को यहाँ पर भरना है और बिल्कुल भी गड़बड़ मत कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर एक बार डेटा सबमिट होने के बाद फिर बाद में बड़ी ही दिक्कत आती है एडिट करने के लिए और लास्ट मोमेंट पर साइट चलती भी नहीं है। इसलिए कोशिश आप यही करिएगा कि जब भी आप फॉर्म भरो तो बहुत ही केयरफुली आपको भरना है। ठीक है, तो मैं आपको अब आगे फॉर्म भर के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर पोस्ट दी गई है सेंट्रल वाइज, ईस्टर्न वाइज। आपको जो भी रीजनल आपको सेलेक्ट करना है, जो भी पोस्ट आपको भरनी है वो आप यहाँ पर एक एक करके स्टेप यहाँ पर देख सकते हैं। जिस पर भी आप क्लिक करेंगे नीचे वैकेंसी का नाम लिखा आ जाएगा। अभी हम फॉर्म यहाँ पर ऐसे ही किसी का भी भर के दिखा रहे हैं क्योंकि ये कोई एग्जैक्ट डेटा नहीं है। और फॉर्म की वैकेंसी को सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना एरिया सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि एग्जामिनेशन सेंटर आपको तीन डालने हैं, जो भी आप डाल सकते हैं, आपकी चॉइस है। अगर आप दिल्ली डालेंगे तो दिल्ली नॉर्थन रीजन में आती है तो आपको नॉर्थन रीजन के ही बाकी दो सेंटर भी डाल लेने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर रिजर्वेशन अगर है तो आप येस कर सकते हैं, अगर आपका रिजर्वेशन नहीं है तो आप नो पे क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मेरा तो रिजर्वेशन है इस कैंडिडेट का जो इस फॉर्म को भर रहे हैं, उनका एससी कैटेगरी के बिलोंग करते हैं तो उनका रिजर्वेशन है, तो हमने यहाँ पर इसको यस कर रखा है। और उसके बाद ये आपका मांगता है कि आपकी qualification यहाँ पर क्या मांगेगी, जो भी आपकी qualification है वो यहाँ पर मेंशन हो जाएगी और हाईएस्ट qualification आपको इस वाले कॉलम में फिल कर देनी। अगर आप टेंथ बेस पर भर रहे हैं और आपकी qualification है ट्वेल्थ तो आप यहाँ पर इंटरमीडिएट लिख सकते हैं। साथ ही साथ जिस वैकेंसी में एक्सपीरियंस मांगा गया है वो वैकेंसी का ये कॉलम दे रखा है, उसमें आपको अपना एक्सपीरियंस मेंशन कर देना है। इसके बाद आपको ध्यान रखिएगा ये जो फ़ोटो का प्रोफॉर्मा दे रखा है, देखिए यहाँ पर फ़ोटो किस तरीके का लगाना, आपको फ़ोटो किसी भी तरह का गड़बड़ नहीं करनी है। तो फ़ोटो जो आपको लगाना है वो बिल्कुल जो टॉप पर फ़ोटो दे रखा है यहाँ पर उस तरीके का ही आपको फ़ोटो लगाना है। देखिए सबसे ऊपर जो फ़ोटो यहाँ पर ये दे रखा है, ठीक है, तो इस तरीके से आपको फ़ोटो सेट कर लेना। मैंने फ़ोटो पहले से ही अपना यहाँ पर सिस्टम में सेव कर रखा है, तो हम सीधा आएंगे और अपना फ़ोटो को यहाँ पर अपलोड कर देंगे। ठीक है, ऐसे ही आपको पहले से ही साइज़ बना करके सिस्टम में रख लेना है, क्योंकि अगर आप साइज़ नहीं बनाएंगे तो ये बाद में देखिए यहाँ पर मैं एक एरर दिखा भी देता हूँ कि अपलोड नहीं होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर ये वाला लगा के दिखा देता हूँ आपको। अब मैंने ये वाला सिग्नेचर यहाँ पर लगाया और यहाँ पर ओपन किया, देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि साइज़ इसका करेक्ट नहीं है, तो मैं जिसका साइज़ करेक्ट है वो यहाँ पर लगा के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से लग गया, आपको ये यहाँ पर येस कर देना है, आपको करंट की फ़ोटो ही यहाँ पर लगानी है। उसके बाद ये कैप्चा कोड फिल करके आपको प्रीव्यू पर क्लिक करना है। अगर आप एलिजिबल होंगे तो ये आगे बढ़ जाएगा, अदरवाइज़ आपका एरर आ जाएगा। तो मैं दिखा देता हूँ एरर भी किस तरीके से आता है। देखिए प्रीव्यू पर क्लिक करा, यहाँ पर नहीं आया। अब यहाँ पर दिखा रहा है कि इस वैकेंसी के लिए आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। तो हम यहाँ पर अगर एक्सपीरियंस है तो डाल सकते हैं, एक्सपीरियंस नहीं है तो हम यहाँ पर अपनी पोस्ट को चेंज भी कर सकते हैं। तो मैं अब अपनी पोस्ट को यहाँ पर चेंज करूँगा और देखिए <clears throat> पोस्ट को यहाँ से चेंज करने के बाद आप कोई भी पोस्ट डाल सकते हैं, अपनी एलिजिबिलिटी साथ साथ देख सकते हैं। आप ग्रेजुएट है तो ग्रेजुएशन वाली पोस्ट डाल सकते हैं, आपने ट्वेल्थ की है तो ट्वेल्थ वाली पोस्ट डाल सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर डालूंगा एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग की पोस्ट, ठीक है, तो जो कि दसवीं के बेस पर है, इसमें ज़्यादा कोई इशू नहीं है। तो हम यहाँ पर उसी के हिसाब से अपनी एलिजिबिलिटी सेलेक्ट कर लेंगे और अपनी हाईएस्ट qualification मेंशन करके यहाँ पर टिक करेंगे। फिर प्रीव्यू देखेंगे, अगर किसी तरह की कोई गलती होती है तो फिर ऐप का एरर आ जाएगा। एरर रेड कलर में ही शो होगा। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि वैल्यू योर एज रिलैक्सेशन, तो आपको एज में छूट चाहिए। तो मैंने यहाँ पर देखिए ऐसी कैटेगरी थी तो यहाँ पर चाहिए ही चाहिए थी, लेकिन ये एरर किसी और का आ रहा है। आपको थोड़ा सा और ऊपर जाना है, वहाँ पर एक एक्स सर्विस मैन का भी कोटा आता है, तो आपको देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी आपको देख लेना है। और इसके ऊपर एक और चीज़ आ रही होगी, मैं एक बार और स्क्रॉल करके दिखा दूंगा आपको। तो इसकी वजह से भी फॉर्म आपकी सबमिट नहीं होगा। फॉर्म जब ही सबमिट होगा जब आपका डेटा पूरी तरह से वेरीफाई यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये सारी चीज़ें एकदम से क्लियर कर लेनी है कि सारी चीज़ें सही भरी जा रही हैं कि नहीं। जब तक आप सही नहीं भरोगे तब तक ये प्रीव्यू अपने आप नहीं लेगा, इसलिए आपको पूरा फॉर्म ऊपर तक एक बार देख लेना है। और फॉर्म जब क्लियर हो जाएगा तो आपका देखिए इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। इसके बाद आपको फॉर्म को कर देना है सबमिट। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि आपको ये डिटेल बाद में चेंज तो नहीं करनी, आपको कर देना है ओके। और यहाँ पर आपका फॉर्म इस तरीके से यहाँ से हो गया है कंप्लीट। आपको प्रिंट पे क्लिक करने करके अपना प्रिंट प्रीव्यू लेके सेव कर लेना है और चाहे तो प्रिंट आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आई होप सो आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।